कहीं मधुमक्खियों का डंग तो कहीं चिडियों के भी खूबसूरती बढ़ाने के लिए लोग अपना रहे हैं अजब गजब तरीके लोग खूबसूरत दिखने के लिए ना जाने क्या क्या नहीं करते हर कोई चाहता है कि वो सुन्दर दिखे कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी खूबसूरती बढ़ाने के लिए जिन तरीकों का इस्तिमाल करते हैं वो सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे सुन्दरता बढ़ाने के ये नुस्खे इतने कतरनाक हैं कि आप सोच कर ही सिहर उठेंगे आप सोच में पढ़ जाएंगे कि कोई ऐसे तरीके कैसे अपना सकता है जी हाँ, आज कल ट्रेंड में ऐसे इनुस्खे चल रहे हैं जिनके बारे में किसी ने कभी सोचा भी नहीं होगा आप को जानकर हैरानी होगी कि त्वचा की कसावट बर करार रखने के लिए मधुमक्खियों के डंग का इस्तिमाल करते हैं ऐसा करने वालों के अनुसार मधुमक्खियों के डंग से त्वचा में जुरिया नहीं आती है इस तरीके से चेहरे पर निखार तो आता है लेकिन आपको हमारी सलह है कि इसे आप अपने घर पर बिल्कुल ने आजमाए अगर आप सोच रहे हैं कि मधुमक्खियों से कटवा कर फेशल करवाना ही सबसे कत्रनाग तरीका है तो आप गलत हैं क्योंकि कुछ जगों पर स्किन को फेर बनाने और उस पर सिद्धा धब्बे मिठाने के लिए जूंकों का इस्तिमाल किया जाता है इस तरह कि फेशल में चेहरे पर जूंको चिपका दिया जाता है जूंक चेहरे का खून चूसते हैं ऐसा तरीका अपनाने वालों के मुताबिक जोंक चेहरे के गंदे खून को चूस कर निकाल देता है। ऐसा नहीं है कि खूबसूरती बढ़ाने के लिए सिर्फ दर्ब का सहरा लिया जा रहा है। कई लोग तो पक्षियों के बीट से भी चेहरे का मसाज करते हैं। दरसल पक्षियों के बीट को सुखा कर उसका पाउडर बना लिया जाता है। उस पाउडर को चेहरे के मसाज के लिए इस्तिमाल में लाते हैं। खूबसूरती बढ़ाने के ऐसे ही बहुत से अजीब औ गरीब तरीके आजकल ट्रेंड में हैं।